ओके, तो आज हम यहाँ पे कंपेयर करने वाले हैं बोट के दो tws को। सबसे पहले हमारे पास है boat airdopes 170 जो यहाँ पे हाल ही में ही लॉन्च हुआ है, और साथ में है यहाँ पे boat airdopes 141। मेरा नाम है तन्मय, आप देख रहे हैं Tech Unique. चलिए कंपैरिजन शुरू करते हैं। सबसे पहले प्राइसिंग की बात करते हैं तो यहाँ पे boat airdopes 170 जो है ये आपको तेरह सौ रुपये का मिल जाएगा, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वहीं पे boat airdopes 141 जो है ये भी आपको तेरह सौ, चौदह सौ, पंद्रह सौ रुपये का मिल जाता है। प्राइस यहाँ पे थोड़ा सा फ्लक्चुएट होता है, तो इसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। बिल्ड क्वालिटी एंड डिजाइन की बात करते हैं तो सबसे पहले यहाँ पे डिजाइन देख लेते हैं। boat airdopes 170 जो है आपको कुछ इस प्रकार के फ्लैट डिजाइन के साथ देखने को मिलता है, जहाँ पे जो रेक्टेंगल डिजाइन है वो मिलता है। यहाँ पे जो है बोट का लोगो है, चार नीचे एलईडी इंडिकेटर्स है जो आपको बैटरी परसेंटेज बताएंगे। नीचे की तरफ एक यूएसबी टाइप सी का पोर्ट है चार्जिंग के लिए। ओवरऑल इसकी प्लास्टिक क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, हिंज यहाँ पे थोड़ा और अच्छा हो सकता था, लेकिन यहाँ पे जो earbuds की बिल्ड क्वालिटी है वो भी काफ़ी बढ़िया है और earbuds जो है कानों में बहुत ही अच्छी तरीके से फिट होते हैं। इसकी फिटिंग बढ़िया है, आप डेफिनेटली इसको पहन करके जिम और रनिंग कर सकते हैं। वहीं पे बात करूँ boat airdopes 141 की तो ये यहाँ पे थोड़ा सा मोटा है, थोड़ा सा बल्कि है इसका केस, लेकिन यहाँ पे ये जो है एक बेस्ट सेलर tws है अमेजॉन पे, काफ़ी सारे लोगों का फेवरेट tws है ये। डेफिनेटली यहाँ पे आपको भी सामने की तरफ चार एलईडी इंडिकेटर्स देखने को मिलते हैं जो कि आपको बैटरी परसेंटेज बताते हैं। साथ में यहाँ पे भी नीचे यूएसबी टाइप सी का पोर्ट मिलता है चार्जिंग के लिए। वहीं पे इसका जो बिल्ड क्वालिटी है वो तो यार बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। यहाँ पे थोड़ा सा मोटा है इसका केस, लेकिन बिल्ड क्वालिटी एकदम बवाल है। वहीं पे बात करूँ इसके earbuds की तो यहाँ पे इसके earbuds आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा बल्की लगते हैं देखने में, काफ़ी ज़्यादा बड़े लगते हैं देखने में, लेकिन इसकी फिटिंग बहुत ही अच्छी है। इसको जो है मैंने पहन करके यहाँ पे रनिंग वगैरह किया है, डेफिनेटली काफ़ी अच्छी फिटिंग आती है। ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन के मामले में यहाँ पे boat airdopes 170 थोड़ा सा कॉम्पैक्ट है, तो अगर आपको कॉम्पैक्ट डिज़ाइन पसंद आता है तो आप यहाँ पे boat airdopes 170 के साथ जा सकते हैं, वरना अगर आपको उतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता डिज़ाइन से तो आप यहाँ पे इसके साथ जा सकते हैं, क्योंकि इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बवाल है और अंदर जो इसका कलर वगैरह दिया गया ना वो भी बहुत ही अच्छा लगता है देखने में। कनेक्टिविटी की बात करूँ तो यहाँ पे आपको मैं ब्लूटूथ वर्जन बता देता हूँ। boat airdopes 170 में ब्लूटूथ 5.3 मिलता है और boat airdopes 141 में ब्लूटूथ 5.1 मिलता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कनेक्टिविटी के मामले में जो है साफ साफ boat airdopes 170 जीत जाता है और boat airdopes 170 में जो है ज़्यादा फास्ट कनेक्टिविटी आपको मिलती है। दोनों में ही आपको यहाँ पे AAC का ऑडियो कोडेक मिल जाता है। ड्राइवर साइज की बात करूँ तो यहाँ पे boat airdopes 170 में 13 mm के ड्राइवर्स मिलते हैं, वहीं पे 141 में 8 mm के ड्राइवर्स। तो इस मामले में भी यहाँ पे boat airdopes 170 जीत जाता है ड्राइवर साइज के मामले में। साउंड क्वालिटी के मामले में मैं अपने खुद के एक्सपीरियंस की बात करूँ, दोनों को ही मैंने यहाँ पे साइड बाय साइड यूज़ करके देखा तो सबसे ज़्यादा बेस यहाँ पे boat airdopes 141 में देखने को मिलता है। यहाँ पे काफ़ी सारे लोग boAt Airdopes 141 यूज़ कर रहे हैं और सबको ही पता होगा कि यहाँ पे इसका जो बेस है वो बहुत ही ज़्यादा बवाल है। डेफिनेटली इसमें जो है सबसे ज़्यादा बेस मिलता है, लेकिन इसकी क्लैरिटी उतनी अच्छी नहीं है। इसमें जो है शार्पनेस उतने अच्छे नहीं मिलते हैं, वोकल्स वगैरह जो है वो उतने क्लियर तरीके से सुनाई नहीं देते हैं। अगर आपको ज़्यादा क्लैरिटी पसंद है और क्लैरिटी के साथ साथ बेस वगैरह भी पसंद है तो यहाँ पे आपको क्लैरिटी और बेस ये इसका कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिलेगा boAt Airdopes 170 में। इसका जो है बेस भी अच्छा है और साथ ही साथ क्लैरिटी भी काफ़ी बढ़िया है। तो डेफिनेटली अगर आपको एक बैलेंस साउंड क्वालिटी अच्छी लगती है तो यहाँ पे बेस भी काफ़ी बूस्टेड है और साथ ही साथ क्लैरिटी पे भी काफ़ी अच्छा खासा ध्यान दिया गया है boAt Airdopes 170 में। तो ओवरऑल अगर मैं बताना चाहूँ इन दोनों में से सबसे बेस्ट साउंड क्वालिटी कौन सा है, तो वो डिपेंड करता है कि आपको यहाँ पे किस तरीके की साउंड क्वालिटी पसंद आती है। अगर आपको सबसे ज़्यादा बेस वाला tws चाहिए तो आप यहाँ पे जा सकते हैं boAt Airdopes 141 के साथ, वरना अगर आपको बैलेंस साउंड क्वालिटी चाहिए जहाँ पे आपको क्लैरिटी भी ज़्यादा अच्छी चाहिए और साथ ही साथ बेस भी अच्छा चाहिए तो आप यहाँ पे जा सकते हैं boAt Airdopes 170 के साथ। एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करते हैं, क्योंकि यहाँ पे एक्स्ट्रा फीचर्स ही वो चीज़ है जो आपको यहाँ पे डिसाइड करने में हेल्प करते हैं। सबसे सबसे पहले यहाँ पे दोनों में ही आपको I P x four की रेटिंग मिलती है और दोनों में ही आपको यहाँ पे गेमिंग मोड मिल जाता है। 141 में आपको 80 एम एस का लो लेटेंसी मिलता है, लेकिन वहीं पे 170 में आपको जो है 50 एम एस का लो लेटेंसी वाला गेमिंग मोड मिलता है। तो गेमिंग के मामले में यहाँ पे जो है boAt Airdopes 170 जीत जाता है। एक्स्ट्रा फीचर्स के मामले में भी यहाँ पे boAt Airdopes 170 जीत जाता है। तो डेफिनेटली यहाँ पे जो है एक्स्ट्रा फीचर्स भी ज़्यादा है 170 में। बैटरी लाइफ और चार्जिंग की बात करूँ तो सबसे पहले बैटरी कैपेसिटी बता देता हूँ। boAt Airdopes 170 में आपको मिलता है केस में 470 एम एच की बैटरी और बड्स में मिलता है 40 एम एच की बैटरी। वहीं पे boAt Airdopes 141 में केस में मिलता है 600 एम एच की बैटरी और बड्स में मिलता है 30 एम एच बैटरी। अगर रियल लाइफ एक्सपीरियंस की बात करूँ तो यहाँ पे दोनों में ही आपको आराम से दो दिन का बैटरी बैकअप मिल जाता है। तो बैटरी बैकअप में यहाँ पे दोनों ही एकदम सेम है, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी आपको अगर आप इन दोनों में से किसी को भी खरीद लेते हैं। बैटरी बैकअप दोनों ही इक्वल है दोनों का। चार्जिंग की बात करूँ तो यहाँ पे इन दोनों को फुल चार्ज करने में दो घंटे का टाइम लग जाता है, लेकिन यहाँ पे दोनों में ही आपको फास्ट चार्जिंग मिलता है। boAt Airdopes 170 को अगर आप 10 मिनट के लिए चार्ज करोगे तो आपको यहाँ पे 180 मिनट का बैटरी बैकअप मिलेगा। वहीं पे 141 को अगर आप 5 मिनट के लिए चार्ज करते हो तो यहाँ पे आपको 75 मिनट्स का बैटरी बैकअप मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा फास्ट चार्जिंग आपको यहाँ पे boAt Airdopes 170 में देखने को मिल रहा है। कॉल क्वालिटी की बात करूँ तो दोनों में ही आपको यहाँ पे ई एन एक्स टेक्नोलॉजी मिल जाता है। दोनों का भी कॉल क्वालिटी टेस्ट कर लेते हैं।
ओके, तो ये है एक कॉलिंग टेस्ट boAt Airdopes 170 का। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर फुल स्पीड पे फैन चालू है और साथ ही साथ यहाँ पे मैंने 80 भी चालू रखा है। तो आप यहाँ पे सुन करके डिसाइड कर सकते हैं कि किस प्रकार का यहाँ पे आपको कॉलिंग में जो है साउंड मिल रहा है, मेरा आवाज कैसे आ रहा है सब यहाँ पे आप सुन करके डिसाइड कर सकते हैं। तो ये था यहाँ पे इंडोर कंडीशन फैन के नीचे का कॉलिंग टेस्ट। अब चलते हैं बाहर आउटडोर में और वहां पे करते हैं कॉलिंग टेस्ट। ये है boAt Airdopes 141 का कॉलिंग टेस्ट। तो आप यहाँ पे सुन करके चेक करना है कि कैसे तरीके का आपको जो है कॉलिंग क्वालिटी, कॉल क्वालिटी किस तरीके की मिल रही है। यहाँ पे आपको ई एन एक्स टेक्नोलॉजी मिल जाता है और ये देख सकते हैं आप यहाँ पे फैन घूम रहा है, क्योंकि यहाँ पे मुझे जो है काफी सारे लोग कमेंट करके बताते हैं कि यहाँ पे फैन आप चालू नहीं करते, ये नहीं करते, तो यहाँ पे मैं आपको फैन दिखा दे रहा हूँ वीडियो में कि देखो भाई फैन चालू है और यहाँ पे टेस्टिंग हो रही है। तो ये है call quality test boAt Airdopes 141 का।
तो ओवरऑल अगर मैं इस कंपैरिजन को एंड करना चाहूँ और आपको एक विनर बताना चाहूँ तो यहाँ पे सिंपली कोई एक विनर मैं नहीं निकाल पाऊँगा, क्योंकि यहाँ पे जो है आप पे डिपेंड करता है कि आपका यूजेज कैसा है। अगर आपको ज़्यादा बेस पसंद है और आपको जो है गेमिंग वगैरह करना है और साथ में अच्छी बिल्ड क्वालिटी चाहिए और साथ में आपको एवरेज फास्ट चार्जिंग चल जाएगी, तो आप यहाँ पे boAt Airdopes 141 के साथ जा सकते हैं। और एक बात ध्यान रखना, यहाँ पे 141 जो है आपको ख़रीदना है अमेज़ॉन से, बोट के ऑफिशियल वेबसाइट से आपको boat 141 नहीं खरीदना है, क्योंकि यहाँ पे बोट का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो पुराना वाला 141 बेच रहा है जिसमें आपको बीस्ट मोड वगैरह नहीं मिलेगा। तो आपको जो नया वाला 141 है उसे ही खरीदना है अमेज़ॉन से। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसी को जा कर के यहाँ पे ख़रीदना। बोट के वेबसाइट से बिल्कुल भी 141 को नहीं खरीदना। वहीं पर बात करूँ, अगर आपको बैलेंस साउंड क्वालिटी चाहिए, बैलेंस साउंड क्वालिटी के साथ साथ अच्छी खासी गेमिंग मोड चाहिए और आपको जो है अच्छी खासी बैटरी बैकअप भी चाहिए, साथ में कुछ इस तरीके का रेक्टेंगुलर डिज़ाइन आपको पसंद आता है, स्लीक डिज़ाइन वाला tws पसंद आता है, तो आप यहाँ पे जा सकते हैं boAt Airdopes 170 के साथ। इसका डिज़ाइन भी बहुत स्लीक है, बैटरी बैकअप भी अच्छा है और ओवरऑल ईयरबड जो है काफ़ी अच्छा निकल करके आता है। तो डेफिनेटली यहाँ पे कोई भी विनर नहीं है, डिपेंड करता है कि आपको यहाँ पे कौन सा ईयरबड, कौन सा फीचर ज़्यादा अच्छा लगता है। बाकी इतना ही था इस वीडियो में। आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।